तो फाइनली गाइस, जैसा कि आप सभी जानते होंगे, आज यानी कि 1 दिसंबर को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी रणबीर कपूर की फिल्म एनिमल, जिसको सिनेमाघरों से आउटस्टैंडिंग रिस्पॉन्स मिल रहा है। जहां दोस्तों, जैसा मैंने सोचा था ठीक वैसा ही हुआ, क्योंकि 3 घंटे 20 मिनट की ये फिल्म है तो लग रहा था कि बहुत लंबी फिल्म है, कई फिल्म के मेकर्स ने कोई गलती ना कर दी हो, फिल्म को लंबा ना खींचा हो, लेकिन दोस्तों वाकई ऐसा कुछ भी नहीं है। जो भी दर्शक इस फिल्म को थिएटर से देखकर निकल रहा है वो फिल्म की तारीफें करते करते नहीं थक रहा है। जहां दोस्तों अगर मैं क्रिटिक्स की बात करूं तो क्रिटिक्स ने भी फिल्म को 4 स्टार दे दिए, तो यहां पे आप समझ सकते हैं रणबीर कपूर की एनिमल फिल्म एक्शन से लबरेज है। और यहां पे जिस तरह से हमें रणबीर कपूर की एक्टिंग, रश्मिका मंदाना और खास करके बॉबी देओल भाई छा गए पूरी तरह से, और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर अपने पहले ही दिन हो चुकी है। लेकिन दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं, एनिमल आज अपने फर्स्ट डे पर इंडिया के अंदर सभी भाषाओं में टोटल कितनी कमाई कर रही है, वहीं फिल्म का पूरे वर्ल्ड में टोटल कितना कलेक्शन रहने वाला है, ओवरसीज से फिल्म कितना करेगी, सारी बातें इस वीडियो में करेंगे। तो दोस्तों बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आप रणबीर कपूर को एक बेहतरीन अभिनेता मानते हैं तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें और साथ ही साथ इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों अगर बात करें फिल्म एनिमल की तो ये एक एक्शन थ्रिलर फिल्म थी जिसका फैंस सालों से इंतजार कर रहे थे। हालांकि इससे पहले भी ये फिल्म रिलीज की जानी थी, लेकिन फिल्म के मेकर्स ने फिल्म की रिलीज डेट को टाल दिया था और अब फाइनली 1 दिसंबर को ये फिल्म सिनेमाघरों में रिलीज हो चुकी है। साल 2023 बॉलीवुड के लिए बहुत खास रहा और अब जाते जाते भी कई बड़ी फिल्में और रिलीज होने वाली है जो बॉक्स ऑफिस पर तूफान मचाने वाली है। लेकिन साल 2023 में बहुत बड़ी बड़ी फिल्मों को आपने कमाई करते देखा, लेकिन जिस तरह से एनिमल ने बॉक्स ऑफिस पर परफॉर्मेंस दिखाई है वो वाकई काबिल तारीफ और देखने लायक है। एनिमल की अगर बात करें तो संदीप रेड्डी वांगा के डायरेक्शन में ये फिल्म बनी है, जिसको प्रोड्यूस किया है भूषण कुमार और कृष्ण कुमार ने। फिल्म में हमें रणबीर कपूर, अनिल कपूर, बॉबी देओल और रश्मिका मंदाना अहम किरदारों में नजर आ रहे। फिल्म की अगर मैं बजट की बात करूं तो दोस्तों फिल्म का बजट लगभग 150 करोड़ रुपए से भी ज्यादा का है। लेकिन दोस्तों ये बजट कोई मायने नहीं रखता है। आपको मैं बताता चलूं कि फिल्म अपने 3 दिनों के वीकेंड पर इतनी बड़ी कमाई करने वाली है जो शायद ना तो आपने सोचा था और ना ही मैंने सोचा था। मुझे पता था कि एनिमल फिल्म कमाई करेगी, लेकिन इतनी बड़ी कमाई करेगी, अपने पहले ही दिन ये फिल्म तमाम बॉलीवुड की और साउथ की फिल्मों को पीछे छोड़ देगी, कभी किसी ने सोचा भी नहीं था। आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बताता चलूं कि टाइगर 3, इसके अलावा पठान, जवान और सनी देओल की गदर 2, इन फिल्मों ने पैसा खूब कमाया, लेकिन जिस तरह से Animal Box Office पर परफॉर्म कर रही है वो वाकई काबिल तारीफ है। दोस्तों मैं आपको बताता चलूं, अगर बॉक्स ऑफिस कलेक्शन पर हम नजर डालें आज अपने पहले दिन के, तो फिल्म ने मॉर्निंग से ही, देखो आज कोई इतना बड़ा हॉलीडे नहीं है, आज फ्राइडे का दिन है, कोई त्योहार नहीं है, तो यहां पे जिस तरह से इंप्रेस किया है फिल्म एनिमल ने बॉक्स ऑफिस पर, वो वाकई काबिल तारीफ है। और अब तो फिल्म को रिव्यू भी अच्छे मिल चुके हैं, हर किसी को फिल्म पसंद आ रही है, तो उम्मीद है कि आने वाले टाइम में फिल्म बॉक्स ऑफिस पर वाकई तबाही मचाएगी। अब देखो यहां पे आप मॉर्निंग की ऑक्यूपेंसी ले लो, मॉर्निंग की ऑक्यूपेंसी छियालीस परसेंट ऑल इंडिया, मतलब सभी शहरों की मैं बात कर रहा हूं, सभी राज्यों की बात कर रहा हूं। अगर मैं पूरे इंडिया की बात करूं तो जो एवरेज ऑक्यूपेंसी है वो है लगभग छियालीस परसेंट की। तो आप अंदाजा लगाइए, मतलब आप ये समझिए छियालीस परसेंट जो शोज है वो ऑलमोस्ट फुल है। तो यहां पे, और ये मॉर्निंग की ऑक्यूपेंसी की मैं बात कर रहा हूं, मुंबई के अंदर उनतालीस परसेंट की ऑक्यूपेंसी थी मॉर्निंग की। अगर मैं दिल्ली एनसीआर की बात करूं तो साठ परसेंट की ऑक्यूपेंसी थी, पुणे में पचपन परसेंट की ऑक्यूपेंसी थी, बेंगलुरु में तैंतीस परसेंट की ऑक्यूपेंसी थी, हैदराबाद में इकहत्तर परसेंट की ऑक्यूपेंसी है, अहमदाबाद में पैंतीस परसेंट की ऑक्यूपेंसी, चेन्नई में चौवन परसेंट की ऑक्यूपेंसी। हालांकि फिल्म के पास अच्छे खासे शोज है। अगर मैं मुंबई की बात करूं तो एक हजार सैंतीस शोज है, दिल्ली एनसीआर में तेरह सौ दस शोज है, पुणे के अंदर तीन सौ इक्यानवे शोज है, बेंगलुरु के अंदर छह सौ चौदह शोज है, हैदराबाद के अंदर पांच सौ चालीस शोज है। तो कहने का मतलब यह है कि फिलहाल फिल्म ने जिस तरह से ब्लॉकबस्टर स्टार्ट लिया है वो वाकई काबिल तारीफ है। ऐसा क्रेज शायद आपने सलमान खान की टाइगर थ्री के लिए भी नहीं देखा था। हालांकि गदर टू के लिए, पठान के लिए, इन फिल्मों के लिए ऐसा क्रेज देखा था हमने, लेकिन एनिमल एनिमल भाई वाकई तबाही मचा रही है बॉक्स ऑफिस पर। तो अगर मैं आज फिल्म के first day box office collection की बात करूं तो जैसा कि आप सभी को पता चल ही चुका होगा कि एनिमल फिल्म ने अपने फर्स्ट डे के लिए जो एडवांस बुकिंग की थी वो रिकॉर्ड तोड़ की थी। यानी कि शाहरुख खान की जवान के बाद अगर हाईएस्ट एडवांस बुकिंग की बात करूं मैं फर्स्ट डे के लिए तो वो एनिमल के नाम दूसरा सबसे बड़ा रिकॉर्ड हुआ है। पहला रिकॉर्ड जवान के नाम जो कि चालीस करोड़ रुपए, और एनिमल ने पठान को पीछे छोड़कर पठान ने तैंतीस करोड़ रुपए की एडवांस की थी, तो यहां पे एनिमल ने लगभग चौंतीस करोड़ रुपए की अपने फर्स्ट डे के लिए एडवांस बुकिंग की थी। तो यहां पे अगर मैं बात करूं आज फिल्म के first day box office collection की, तो पांच भाषाओं में ये फिल्म रिलीज हुई है, तमिल, तेलुगु, हिंदी, कन्नाडा और मलयालम। तो यहां पे हिंदी, तमिल, तेलुगु इन तीनों भाषाओं में फिल्म को बहुत जबरदस्त रिस्पांस मिल रहा है। अगर मैं सिर्फ हिंदी हिंदी की बात करूं तो दोस्तों कम से कम पचपन करोड़ रुपए ये फिल्म सिर्फ हिंदी से कमा रही है। और अगर तमिल तेलुगु की मैं बात करूं तो यहां पे कम से कम फिल्म दस करोड़ रुपए कमा रही है। तो फिल्म की जो टोटल ओपनिंग होने वाली है इंडिया के अंदर, और नेट ओपनिंग की बात कर रहा हूं मैं, तो इंडिया के अंदर फिल्म आज अपने फर्स्ट डे पर कम से कम पैंसठ करोड़ रुपए, जहां दोस्तों साठ करोड़ रुपए का आंकड़ा ये फिल्म बड़ी आसानी से पार कर जाएगी। अभी तो सिर्फ मैंने मॉर्निंग ऑक्यूपेंसी की बात की है, इवनिंग और जो नाइट की ऑक्यूपेंसी होगी वो तो अभी बाकी है। तो यहां पे बहुत शानदार रिस्पॉन्स मिल रहा है फिल्म एनिमल को। तो अपने फर्स्ट डे पर तमिल, तेलुगु, हिंदी, कन्नाडा, मलयालम सभी भाषाओं में ये फिल्म अपने पहले दिन यानी कि ओपनिंग डे पर आज पैंसठ करोड़ रुपए का नेट कलेक्शन करने में कामयाब हो रही है। अगर मैं ओवरसीज की बात करूं तो दोस्तों ओवरसीज से भी ये फिल्म कम से कम चालीस करोड़ रुपए कमाने वाली है, क्योंकि ओवरसीज से भी फिल्म को तगड़ा रिस्पॉन्स मिल रहा है। तो यहां पे अगर मैं टोटल कमाई की बात करूं आज फिल्म के फर्स्ट डे की, तो फिल्म का जो वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन होने वाला है वो कम से कम एक सौ पंद्रह करोड़ रुपए के आसपास होने वाला है।
115 करोड़ रुपए, यानी कि बॉलीवुड की अब तक की बेहतरीन और सबसे बेहतरीन ओपनिंग, यानी कि अगर शाहरुख खान की जवान फिल्म को हम छोड़ दे तो ये सबसे बड़ी ओपनिंग है। यानी कि शाहरुख खान की पठान को इस फिल्म ने धो डाला और गदर टू को धो दिया, टाइगर थ्री को धो दिया। तो यहां पे एनिमल ने जिस तरह से बॉक्स ऑफिस पर तबाही अपने पहले ही दिन से मचानी शुरू की है और ये रुकने वाली नहीं है, क्योंकि फिल्म को पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिल रहा है। टाइगर थ्री को बहुत ज्यादा निगेटिविटी मिली थी, फिल्म को अच्छा नहीं बताया था और फिल्म में उतनी जान भी नहीं थी, लेकिन यहां पे एनिमल वाकई बॉक्स ऑफिस पर कुछ बड़ा करने वाली है। लेकिन दोस्तों आपको क्या लगता है लाइफ टाइम में एनिमल का जो कलेक्शन है वो कितना होने वाला है? एक हजार करोड़ से ऊपर चली जाएगी ये फिल्म या एक हजार करोड़ से नीचे रहेगी? कमेंट में जरूर बताइएगा।